Hello friends, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. तो हमसे बार बार एक सवाल पूछा जा रहा है कि आखिर आप ये फ्री ऑल इंडिया टेस्ट क्यों करवा रहे हैं जबकि EPFO का एग्जाम तो डिले हो गया है। ये आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी है, आप कैसे बच्चों से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, आप इनको रिवॉर्ड दे रहे हैं, इसमें हमारा क्या फ़ायदा है और क्या नहीं फ़ायदा है। तो ऐसी कुछ नेगेटिव बातें जो कर रहे हैं लोग, तो उनका जवाब देने के लिए मैं एक ये छोटा सा वीडियो आज बना रहा हूँ। तो इस वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है, ओके। तो इसका जो जवाब है मैं आपको कुछ इस तरीके से दूंगा। देखिए, सिंपल सी बात है, हमने आपको कहा कि आप EPFO का टेस्ट दीजिए ऑल इंडिया आकर, क्योंकि एग्ज़ाम हो गया था डिले, एग्ज़ाम डिलेड, बच्चों ने तैयारी कर रखी थी, रिवीजन कर दिया बंद, बच्चों ने तैयारी कर रखी थी, रिवीजन कर दिया बंद। अब जितना पहले वाला पढ़ा वो भी सब गुड़ गोबर हो गया, मतलब कि जो पहले वाला पढ़ा वो भी आपके माइंड में रिटेन नहीं हो पाएगा। आपकी जितनी मेहनत थी, आपने अपनी एनर्जी खर्च करी, ओके, और आपने जितना कोर्स भी खरीदे आप लोगों ने, हमारा भी खरीदा, औरों का भी खरीदा, पैसे भी लगाए, सब कुछ किया, लेकिन आपको पता है रिवीजन इज द की। क्या है? Revision is the key, revision is the key. तो एक लंबा टाइम पीरियड ही सही, अगर आप बार बार उस चीज़ों को किसी ना किसी बहाने से अगर आप उसको रिवाइज कर लेंगे तो आपने जो पढ़ा है वो आपके माइंड में प्रिजर्व रहेगा लास्ट तक। आपका जो एनर्जी, आपका टाइम, आपका पैसा वो वेस्ट नहीं जाएगा। इसलिए हम ये कोर्स है जो आपका ऑल इंडिया टेस्ट हम आप करवा रहे हैं। अब मैंने आपको पहले दिन, जब मेरा चैनल का पहला वीडियो था, जो पहले वीडियो में मैंने क्या कहा था, मिशन 421। क्या कहा था मैंने आपको? मिशन 421 बोला था, नहीं बोला था मिशन 421 कि 421 के 421 बच्चे हमारे पास से सेलेक्ट होंगे। उस वक्त हमने तो आपको ये नहीं कहा था, या आपने हमारे आगे कोई शर्त नहीं रखी थी कि अगर 4 अक्टूबर को पेपर होगा तो ही 421 मिशन 41 वैलिड है। पेपर कभी भी EPFO होगा। आप लोगों ने हमें इतना प्यार दिया है, ठीक है, हमारा इतना सपोर्ट किया है, तो हम आपके लिए कुछ नहीं कर रहे अभी, अभी भी आप ही हमारे लिए कर रहे हो। हम चाहते हैं कि जो आप पढ़े हो वो आपके पास बचे, वो अब खत्म ना हो जाए। पता चला आपने अभी पढ़ाई छोड़ दी और उसके बाद फिर आप क्या करोगे, दोबारा क्या करोगे, पेपर मई में है तो क्या करना है आपने, मार्च में फिर पढ़ना शुरू करना है, और फिर आपका सारा का सारा यार ये याद तो था, कुछ याद नहीं था, ऐसे बस कंफ्यूज होकर रह जाओगे। तो आपकी मेहनत जो प्रिजर्व करने के लिए हम ऐसे कुछ ना कुछ इनिशिएटिव्स, जब तक EPFO का एग्जाम नहीं होता, कुछ ना कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स लाते रहेंगे, ताकि आपको जो आपकी रिवीजन होती रहे और आपका जो जोश है वो बना रहे। हमारे बस ये यही मोटिव है और दूसरा कोई मोटिव नहीं है।
ओके, और कोई भी मोटिव नहीं है। जो प्राइस रखे हैं वो भी इसीलिए रखे हैं ताकि आप लोग मोटिवेट रहें, आप लोग अच्छे से पेपर दें। तो जिन बच्चों ने अभी तक रजिस्टर नहीं किया All India Mock Test के लिए, अभी तक जिन्होंने All India Mock Test के लिए रजिस्टर नहीं किया, हजारों बच्चों ने कर लिया, लेकिन अभी भी बता रहा हूं जिन्होंने नहीं किया है प्लीज रजिस्टर कर लीजिए और तैयारी अपनी जारी रखिए। एक और भी हमारा मोटिव है इस टेस्ट से। दूसरा मोटिव मिशन 421 तो अपना चल ही रहा है, मिशन 421 तो चल ही रहा है। हम चाहते हैं कि इस टेस्ट के अंदर से ही जो बच्चे देंगे टॉप 50 वो सारे यहीं से हो, असली पेपर में भी जो आएंगे टॉप 50, क्योंकि आपको जिस लेवल का टेस्ट मिलने वाला है, मैं बताता हूं आपको, जिस लेवल का हम आपको टेस्ट प्रोवाइड करेंगे उस पर जिस लेवल की डिस्कशन देंगे, it that would be eye opener. आपने अपनी तैयारी को इस तरीके से कभी एक्सेस किया ही नहीं होगा, आपको अपनी कमियां पता ही नहीं चली होंगी, आपको पता ही नहीं चलेगा कि मैथ कितना इंपॉर्टेंट और इंग्लिश कितना इंपॉर्टेंट है इस पेपर के लिए। ओके, कि पॉलिटी के लिए आपको क्या ज़्यादा पढ़ना चाहिए था, लेबर लॉ पे आपने इतना पढ़ लिया है जितना, तो क्या कितना ज़्यादा पढ़ लिया और कितना और पढ़ना चाहिए था या फिर कितना कम पढ़ा है, वो सारा आपको यहाँ पे इस टेस्ट में पता चलेगा। Okay, so these we are just exercises. क्या ये एक्सरसाइज है एक टू कीप यू मोटिवेटेड। पहला क्या रीजन है उसका कारण, to keep you motivated, and second आपकी रिवीजन के लिए। किसके लिए? रिवीजन के लिए। हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, हमें सिर्फ आपका सपोर्ट चाहिए कि आपने जो पढ़ा है वो आप अप-, अपने पास रखेंगे, दैट्स इट, उसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए। तो ये कारण है जिसकी वजह से हम ये All India Mock Test आपको 5 सितंबर को टीचर्स डे वाले दिन करवा रहे हैं। जिन बच्चों को इन्फॉर्मेशन नहीं है वो इन्फॉर्मेशन कुछ इस तरीके से कि 5 सितंबर को एक All India Mock Test होगा, जिसके अंदर सभी बच्चों को जो बच्चे टेस्ट देंगे उनको रिवॉर्ड दिए जाएंगे। टॉप 25 को 5000 अभिपीडिया क्रेडिट्स दिए, दिए जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट 75 को 2000 अभिपीडिया क्रेडिट्स दिए जाएंगे। ओके, और जितने ही बच्चे अटेम्प्ट करेंगे टेस्ट उन सबको 500 500 अभिपीडिया क्रेडिट्स दिए जाएंगे। एक अभिपीडिया क्रेडिट मतलब कि 1 रुपया। हमारे पूरे पोर्टल पे जिस पे मोर देन 25 एग्जाम्स के कोर्सेज चल रहे हैं, आप उन पैसों से वो सब कुछ उनमें से कोई भी कोर्स खरीद सकते हैं। ऐसा नहीं है हम कोई मंत्रा नहीं कहेंगे कि नहीं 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 आप सिर्फ ऑफ वाला खरीद सकते हो, नहीं, हमारा पूरा पोर्टल है, उसके ऊपर आप चाहे EPFO की तैयारी करें तो आप पंजाब पीसीएस का कोर्स खरीद सकते हैं, ओके, बैंकिंग का कोर्स खरीद सकते हैं, टेस्ट सीरीज खरीद सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं आप उनसे। हमारा उसके बाद भी जो मेन मोटिव है यही दोनों है कि motivation and revision. Motivation and revision are the key so that we can get top 50 from this test only. EPFO के अंदर जो टॉप 50 के अंदर आएंगे वो इसी टेस्ट में जो बच्चे हैं वही आएंगे। ये हमारा अगला लक्ष्य है। थोड़ा एम्बिशियस है बट मुझे पता है कि अगर आप लोग मेहनत करेंगे, आप अच्छे से तैयारी करेंगे और आप हमारा साथ देंगे तो डेफिनेटली आप भी टॉप 50 के अंदर आ सकते हैं। Okay, so this is it guys. तो रजिस्टर करना ना भूलें, और अगर, अगर अभी तक आपने चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया है, ओके, तो वो ज़रूर कर देना और रजिस्टर कर लेना, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर। Okay, so this is it, have a very nice day.